नमस्कार दोस्तों, कहानियों की श्रृंखला में आज सुनेंगे चंद्रशेखर वर्मा जी की कहानी मंसूर साहब। लेकिन उससे पहले मेरा आपसे विनम्र अनुरोध है कि अगर मेरे द्वारा सुनाई हुई Kahaniyan आपको अच्छी लगती हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें और अपने दोस्तों और परिचितों में शेयर भी करें। बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। आज सुनिए मंसूर साहब। मंसूर साहब कोई खानदानी या पेशेवर शायर नहीं थे। वो तो शौकिया अपनी कलम की नोक से कागज़ के सीने पर कुछ नक्काशी कर लेते थे। चूँकि उन्हें बचपन से ही शायरी पढ़ने और सुनने का शौक था तो उनके अल्फाज और बहर सही बैठती थी। मंसूर साहब की लखनऊ के नज़ीराबाद में चिकन के कपड़ों की दुकान थी। चिकन की खरीदारी पुराने लखनऊ के मोहल्ले जैसे चौक और नज़ीराबाद से निकलकर कब आधुनिक बाजारों और मॉल में पहुंच गई, ये मंसूर साहब को पता ही न चला। उनकी दुकान पर ग्राहकों की आमद और पैसों की आमदनी धीरे धीरे घटती गई। मंसूर साहब के पुरखों ने जो कुछ रकम उनके लिए छोड़ी थी, उसी से उनके घर का खर्च चलता रहा। लेकिन धीरे धीरे वो जमा पूंजी खत्म हो गई। अब वो कभी दोस्तों से उधार लेकर तो कभी बीवी के जेवर बेचकर किसी तरह से जीवन यापन कर रहे थे। उनकी पत्नी ने एक दो बार उनको सलाह दी, अपनी साइकिल पर सामान रखकर अच्छे और महंगे रिहायशी इलाकों में फेरी लगाकर देखिए, शायद माल बिकने लगे। अब मंसूर साहब ठहरे शायर, भूखे मर जाएंगे बेगम, लेकिन ये हमसे न हो पाएगा। मंसूर साहब की फितरत में मेहनत थी ही नहीं। दुकान पर बैठना मंसूर साहब के लिए सिर्फ टाइम पास था। कभी कभी पूरा दिन निकल जाता और एक भी कुर्ता नहीं बिकता। मंसूर साहब जब दुकान पर जाते थे, अपनी डायरी अपने साथ ले जाते थे। वो जो भी गज़ल या नज्म कहते, अपने शौकीन दोस्तों और अड़ोस पड़ोस के दुकानदारों को सुना देते। मंसूर साहब की गज़लों में जिंदगी का फलसफा था, गुर्बतों की दुश्वारियां थीं, नाकाम मोहब्बत का दर्द था और इन सब के ऊपर फ़कीरों की शहनशाही थी। जो भी उनकी गज़लें सुनता, उनका दीवाना हो जाता। अक्सर मंसूर साहब की दुकान पर छोटी मोटी महफिल सज जाती। मंसूर साहब के पड़ोसी दुकानदार अकरम मियाँ उनके विशेष रूप से कायल थे। अकरम मियाँ से मंसूर साहब की गहरी दोस्ती थी और उन्हें मंसूर साहब की खस्ता माली हालत के बारे में सब पता था। एक दिन अकरम मियाँ अपने जीजा दिलशाद अली दिल को लेकर मंसूर साहब की दुकान पर तशरीफ लाए। दिलशाद एक नामचीन शायर थे और दुनिया भर के मुशायरों में उनकी गज़लें बहुत सराही जाती थीं।
दिलशाद अली का फिल्मों में भी दखल था और वहां भी वे बड़े गीतकार के रूप में जाने जाते थे। mansoor sahab दिलशाद अली के बहुत बड़े प्रशंसक थे। अपने महबूब शायर को अपनी दुकान पर देखकर mansoor sahab गदगद हो गए। दिलशाद साहब, आपके कदमों ने इस नाचीज की दुकान को नवाज दिया। मैं आपकी सभी किताबें पढ़ चुका हूँ और अक्सर आपकी शायरी अपने दोस्तों को सुनाता रहता हूँ। ये कहते हुए उन्होंने तुरंत ही एक कीमती चिकन का कुर्ता दिलशाद साहब को भेंट कर डाला। अरे, इसकी क्या जरूरत थी? दिलशाद की जुबान से ये अल्फाज तो बड़ा संकोच करते हुए निकले, पर उनकी आंखें लगातार उस कुर्ते की कढ़ाई और कशीदाकारी को पैमाना बनाकर उसकी कीमत टटोल रही थी। ढाई हजार से तीन हजार का तो होगा। दिलशाद के दिमाग ने उनकी आंखों से मिली जानकारी को रकम में तब्दील कर दिया। बहुत बहुत शुक्रिया, दिलशाद अली मुस्कुराते हुए बोले, आपने तो मुझ पर यह एहसान लाद दिया। तो एहसान उतार दीजिए ना अपनी ताज़ा गजलें सुनाकर। mansoor sahab की खुशी अब तकल्लुफ की दीवार फांद चुकी थी। दिलशाद अली के बारे में आम धारणा ये थी कि वो बिना लिफाफा लिए गजल तो क्या, अलिफ बे ते भी नहीं सुनाते हैं। अरे नहीं, आज तो हम आपकी गजलें सुनने के लिए आए हैं। अकरम बता रहे थे कि आप बेहतरीन गजलें कहते हैं। mansoor sahab को तो मानो जन्नत मिल गई। इतना कद्दावर शायर उनकी चौखट पर आया है उनकी गजल सुनने। फिर क्या था, mansoor sahab ने अपनी ताज़ा गजलें पढ़नी शुरू की और उनकी खुशी सातवें आसमान पर पहुंच गई जब दिलशाद ने उनके हाथों को चूम लिया और कहा, मंसूर भाई, आप क्या कमाल की गजल कहते हैं। आपकी ये गजलें कहीं छपी हैं क्या? अरे नहीं दिलशाद साहब, मैं और मेरी शायरी इस लायक कहाँ। पहले तो कौन सा प्रकाशक एक नए शायर की गजलें छापेगा, और छप भी गईं तो यार दोस्तों के अलावा कौन पढ़ेगा इन्हें। mansoor sahab की बातों में छिपे दर्द को दिलशाद अली ने या तो सुना नहीं या फिर सुनकर अनसुना कर दिया। वो तो है, लेकिन भाई जिंदाबाद हैं आपकी गजलें और आप। अब चूंकि आपकी कोई किताब उपलब्ध नहीं है, कभी तन्हाई में इन्हें फिर से सुनने का दिल चाहेगा तो क्या करूंगा। mansoor sahab को यकीन ही नहीं हो रहा था कि वो हकीकत में है या ख्वाब में। क्या आप सच कह रहे हैं? अरे भाई, मैं झूठ क्यों बोलूंगा, दिलशाद तस्दीक करते हुए बोले। आप मुझे बस पांच मिनट दीजिए, मैं अभी इन गजलों की नकल बनाकर आपको देता हूं। यह कहकर mansoor sahab ने अपनी कुछ चुनिंदा गजलें लिखकर दिलशाद को दे दी।
आपकी शायरी के आगे सारे बड़े शायर फीके पड़ जाएंगे। अब देखिए मैं कैसे आपका नाम देश विदेश तक ले जाता हूँ। दिलशाद अली ने mansoor sahab का पता नोट किया और उनसे रुखसती ली। इस घटना के लगभग छह महीने बाद mansoor sahab को लखनऊ में आयोजित होने वाले एक अंतर्राष्ट्रीय मुशायरे का आमंत्रण मिला। आमंत्रण भेजा था दिलशाद अली ने अपने व्यक्तिगत इसरार वाले नोट के साथ। आपका आना बहुत ज़रूरी है mansoor sahab। मुशायरे का व्यक्तिगत आमंत्रण पाकर mansoor sahab को बेहद खुशी हुई। हालांकि उन्हें थोड़ा मलाल इस बात का ज़रूर हुआ कि दिलशाद साहब ने उन्हें मुशायरे में बतौर शायर शामिल होने का न्योता नहीं भेजा था। यार अकरम, दिलशाद अली जैसी शख्सियत के लिए एकाध सिफारिशी शायर को शामिल करवा लेना बाएं हाथ का खेल था। mansoor sahab ने अपने मन की बात अकरम से कह दी। अब यार जीजा हैं हमारे, तो हम उनसे कुछ कह नहीं सकते। एक दो बार और मिल लो, हो सकता है आगे कुछ काम बन जाए। अकरम ने उनको सब्र रखने को कहा। mansoor sahab सब्र रखने के सिवा कर भी क्या सकते थे। लखनऊ में हजारों शायर हैं, लेकिन जाती तौर पर उन्होंने सबको थोड़ी ही बुलाया होगा। ये क्या कम है कि दिलशाद अली जैसे शायर को इतनी अदनी सी शख्सियत याद रह जाए। mansoor sahab की मुशायरे में दर्शक की हैसियत से जाने की तीव्र इच्छा ने जल्द ही उनको समझा लिया और एक छोटे मजबूर शायर ने एक बड़े मशहूर शायर को माफ़ कर दिया। mansoor sahab ने अपनी एक पुरानी शेरवानी निकाली और वे सज धज कर अकरम मियाँ के साथ मुशायरे में पहुंच गए। यूं तो मुशायरे में प्रवेश का टिकट काफ़ी महंगा था, लेकिन mansoor sahab के पास दिलशाद अली का भेजा हुआ व्यक्तिगत न्योता था, जिसको देखते ही गेट पर खड़े व्यक्ति ने उनसे कहा, सर आप आगे चलकर बैठिए। उसने mansoor sahab को बड़ी इज्जत के साथ आगे की पंक्ति में बिठा दिया। उन्हें याद भी नहीं आ रहा था कि इससे पहले उन्हें इतनी इज्जत कब मिली थी। मुशायरा शुरू हुआ और mansoor sahab की नज़र जा पहुंची दिलशाद अली पर, जिनको अपने ही द्वारा भेंट किए हुए कुर्ते में देखकर उन्हें गर्व की अनुभूति हुई। और जब दिलशाद अली ने मंच से उन्हें सलाम किया, तब तो mansoor sahab की खुशी से आंख ही भर आई। क्योंकि दिलशाद उस मुशायरे के सबसे अजीम शायर थे, इसीलिए उनकी गज़ल पढ़ने की बारी भी आखिरी में आई। हॉल खचाखच भरा हुआ था और दर्शक दिलशाद अली को सुनने के लिए बेताब हो रहे थे। दिलशाद अली ने माइक संभाला और दर्शकों को संबोधित किया।
खवातीन और हजरात, वैसे तो मैं मुंबई में रहता हूँ, पर लखनऊ शहर से मेरे खास ताल्लुकात हैं। एक तो मैं यहाँ की तहजीब का कायल हूँ और दूसरा मेरी ससुराल यहीं पर है। कहने का मतलब ये कि यहाँ के सारे जवान मेरे साले और सारे बुजुर्ग मेरे ससुर हुए। दिलशाद अली ने जैसे ही लखनऊ की जनता से अपना नाता जोड़ा तो लोगों ने तालियों और ठहाकों से उनका स्वागत किया। शायरी का समा बंध गया था। मैं आज जो गज़ल आपको सुना रहा हूँ, उनमें आपको लखनऊ की मिट्टी की खुशबू मिलेगी, यहाँ का अंदाज, यहाँ की जबान मिलेगी। और यह कहकर दिलशाद ने तरन्नुम में गज़ल पढ़नी शुरू की। पर ये क्या, दिलशाद तो mansoor sahab की ही एक गज़ल को हूबहू पढ़ रहे थे, वही लफ्ज और वही धुन। दर्शक हर शेर पर बढ़ चढ़कर दाद दे रहे थे और दिलशाद अली सर को झुकाकर उसे कबूल कर रहे थे। mansoor sahab पर तो कुठाराघात सा हो गया था। ये तो मेरी गज़ल है यार, तुम्हारे सामने ही तो मैंने ये दिलशाद को सुनाई थी, mansoor sahab ने अकरम से कहा। पर उनकी दबी हुई आवाज शोरगुल में डूब गई। mansoor sahab के जहन में दिलशाद का वही सवाल गूंजने लगा, आपकी यह गजलें कहीं छपी हैं क्या? mansoor sahab ने अशार की चोरी के बारे में सुना तो था, लेकिन ये हादसा उनके साथ हो जाएगा ये तो उन्होंने ख्वाब में भी नहीं सोचा था। ये जो गजल के चंद अशार मैंने आपको सुनाए वे कैसे लगे? दिलशाद ने दर्शकों से पूछा। mansoor sahab का दिल आया कि वह खड़े होकर कह दें, एकदम वाहियात, और कोई कुछ बोले तो उससे अकड़ कर कहें, मेरी गजल है, मैं इसको जो चाहे कहूं। लेकिन अगले ही पल उनको लग गया कि वो इस बात को साबित कैसे करेंगे कि ये उनकी गजल है। हॉल में दर्शकों की तालियों की आवाज mansoor sahab को चिढ़ा रही थी। उनका दम घुटने लगा था। मुझसे यहाँ बैठा नहीं जाएगा अकरम, मैं निकलता हूँ, कहकर mansoor sahab उठने ही वाले थे कि उनके कान में दिलशाद अली की आवाज आई। ये शेर मेरे नहीं थे, दिलशाद अली ने सबको हैरत में डाल दिया था। आपको जानकर ताज्जुब होगा कि ये शानदार शायरी आप ही के शहर के एक गुमनाम लेकिन बहुत बेहतरीन शायर mansoor sahab की है। ये शायरी की दुनिया की बदकिस्मती है कि हम जैसे लफ्फाज शायरों को सुनने के लिए आप लोग हजारों रुपए के टिकट खरीदते हैं, लेकिन mansoor sahab की मयार वाली शायरी आप मुफ्त में भी नहीं सुनना चाहते। ये तकदीर का ही खेल है कि हम जैसे लोग लाखों कमा रहे हैं और mansoor sahab जैसे आला दर्जे के शायर दर दर की ठोकरें खा रहे हैं।
दिलशाद अली बोले, सच तो यह है कि आपने mansoor sahab की शायरी को ध्यान से इसीलिए सुना क्योंकि उसे मैं पढ़ रहा था, इसलिए मैंने फैसला किया था कि आज के आयोजन में मैं भीड़ तो अपने नाम से जुटाऊंगा, लेकिन आपको सुनवाऊंगा mansoor sahab की शायरी और इससे होने वाली सारी कमाई mansoor sahab को दी जाएगी। दिलशाद की ये बात सुनकर mansoor sahab सन्न रह गए। आज ये मंच और माइक आपके इंतजार में है mansoor sahab। ये कहकर दिलशाद अली mansoor sahab को स्टेज पर बुलाने के लिए नीचे उतर आए। तो ये थी Kahani. Kahani आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं।